नमस्कार वल्कम बैक टू अम्बरिश्मातो इंफोर्मेशन एंड हेल्थ कियर टाइटल और थम्निल देखकर आप समझी गए होंगे कि आज हम किस विसाई पर बात करने वाले हैं जी हाँ आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं आज हम जीस विसाई के बारे हम बात करेंगे वो है बायो डिग्रेडवल प्रेडनसी टेस्ट किट बायो डिग्रेडवल प्रेडनसी टेस्ट किट वो टेस्ट किट है जिसे आप इस्तेमाल करने के बाद उसे फ्लस कर सकते हैं तो यह विडियो बहुत ही इंपोर्टन विडियो है और इसमें मैं बहुत ही खास जानकरी आप सभी के असाथ शेयर करूंगा विडियो के अंतक जरूर बने रही है तो चलिए बायो डिग्रेडबल प्रेडेंसी टेस्ट कीट के बारे में आसान भासा में और डिटेल में समझते हैं अब में से अधिकतर लोगों ने प्रेडेंसी टेस्ट कीट के बारे में सुनाई होगा और अब में से अधिकतर लोगों ने इसे देखा भी होगा जी हाँ Memory chief होती है कि इस तरह की अभी जो मार्कट में है अफ़ेलबल वह इस तरह की प्लास्टिक की कीट होती है कि जो बिलकुल एक स्ट की कैसे प्लास्टिक का बना हुआ है इसनिय Professe के लिए मैं बता दों कि सलाना दुनिए भर में 1000 ठनसे बदा buying plastic वेस्ट जमा होती है यह plastic वेस्ट हमारे अर्थ को और हमारे environment को काफी नुकसान कोचाता है यह हमारे इकोसिस्टम को काफी प्रदूसित करता हैं आपके जानकरी के लिए मैं बता दों कि हर साल कडोरों से भी ज़्यादा प्रेडेंसी टेस्ट कीट दुनिया बर में यूज होती है यानि प्रत्तेक्शिया परऊक्ष रूप से ये प्रेडेंसी टेस्ट कीट भी प्लास्टिक वेस्ट के रूप में जमा होती है जो हमारे environment को किसी ना किसी तरीके से नुकसान पहुँचाती है लेकिन इसी बीच एक अच्छी खबर भी सामने आई है यह अच्छी खबर यह है फैंसिलवेनिया की एक कमपनी जिसका नाम है लिया टाइगनोस्टिक इस कमपनी ने एक खास तरह की फ्रेग्नेंसी टेस्ट कीट की खोज की है इसका खासियत यह है कि इस प्रकार के टेस्ट कीट में टेस्ट करने के बाद उसे आप पानी के साथ फ्लस कर सकते हैं यानि अगर आसान वासा में बताय जाये तो इस प्रकार का टेस्ट कीट में अगर टेस्ट करते हैं आप टेस्ट करने के बाद इसे comment में डालिए और उसे plus कर दीजी इसका जो material है ये plant fiber से बना हुआ है याने tissue paper की जो material है इसका भी material बिल्कुल सेम है लेकिन टेस्ट करने का जो तरीका है वो बिल्कुल प्लास्टिक का जो pregnancy test kit आता है उसके जैसा ही है जैसे कि प्लास्टिक का test kit में आपको दो से तीन बुंद urine डालना पड़ता है अगर दो लकीर आती है तो test positive है अगर single line आती है तो test negative है लेकिन इसका खासियत यह है जो हम प्लास्टिक का test kit यूज करते हैं इसे हम यूज करने के बाद यह प्लास्टिक वेस्ट के रूप में जमा हो जाता है लेकिन लिया कंपनी ने जो बनाए है यह test kit वायो degradable test kit इसे आप यूज करने के बाद इसे फ लिया का यह test kit पानी में असानी सिफ घूल जाता है साती साती यह eco friendly भी है और यह woman friendly भी है women friendly इसलिए है क्योंकि women चाहे तो इसे office में use कर सकती है घर में use कर सकती है और साथी साथ इसे use करने के बाद कहां रखें इसका कोई tension नहीं लेना होता है क्योंकि इसे use करने के बाद आप direct इसे flush कर सकते हैं पानी में और आपको जनकरी के लिए मैं बता दूँ कि यह अभी सिर्फ और सिर्फ यूएस में available है इंडिया में लिया कि यह किट अभी तक आई नहीं है मैं आसा करता हूं कि यह बहुत ही जल्द इंडिया में भी उपलब्द हो जाएंगे और अगर लिया के बारे में आपको और भी डिटेल जनकरी चाहिए तो मैंने description box में link दे रखा है वहाँ से आप जनकरी ले सकते हैं यह वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट करके हमें जरूर बताएं वीडियो अगर अच्छी लगी हो वीडियो के लाइक कीजिए वीडियो के अपने दोस्तों के साथ सेयर कीजिए और इसी प्रकार का informative वीडियो के लिए अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब